ऐलो पहले हमें स्केल को कुछ तरह से प्लेस करके 12 cm का एक लाइन ड्रो करना है मैं आपको बहुत ही easy वे मैं इस diagram को ड्रोग आगे दिखाने वाला हूँ तो पहले हम rough structure prepare करेंगे जिससे हम बहुत ही simplest diagram को ड्रोग कर पाएंगे अब आप लोगों को compass की help से 8 cm radius का एक arc ड्रोग करना है बोच साइड से यानि पहले हम left hand right hand side place करेंगे और एक arc ड्रोग करेंगे then guys same radius compass को आपको left पाप प्लिस करके एक और ड्रोग करना है अब देखें बीच में कुछ तरह का shape आगया है इस shape को आपको रख लेना है और बागी portion को erase कर लेना है इस diagram को draw करते time मैं अच्छी तरह से properly erase करूँगा चीज़ों को तागि आपको show होता है लिगा आप properly erase कीज़ेगा अब आपको यहाँ पर कुछ इस तरह का structure ड्रोग करना circular और इसे connect कर देना इससे इसे आप light भी draw कर सकते हैं क्योंकि रफ structure इसकी help से आप बहुत ही simplest diagram को draw करने माले हैं यह बहुत ही easy track है अब हम लोग 1 by 1 इच पार्ट को erase करते हुए draw करेंगे पहले उपर का मैं erase करूँगा फिर उसका बागी reason को erase करेंगे तो मैंने उपर के portion को lightly erase किया है properly नहीं किया है त इस लाइन को आप erase करके properly use of aegas को draw कर सकते है कुछ तरह मेरे properly draw कर लिया use of aegas को आप वीडियो को pause करके draw कर लिए अब हम इसके अंदर के dots draw कर रहे है dotted line draw करन में कुछ इव जादा नहीं है इसलिए मैंने वीडियो को फास्ट कर दिया तागे आपको टाइम वेस्ट ना हूँ हम ट्रॉकर है फैरनेक्स गैस मैं आपको step by step diagram दिखाने वाला हूँ यह बहुत ही simple track है अगर आप हमारे यीडिचे में नए है तो सब्सक्राइब कर लिगा और अगल वाले बेल आइकन को और पे टरंड कर लेजगा तागे आपको हमारे लेटेस अप्लोट के नोडवेशन सबसे पहले मिल सके है यह ग्लैंड यह नीचे सैलिवरे ग्लैंड है उपर नीचे वाले ग्लैंडड को हम थोड़ा करव करेंगी और इससे simple ड्राउ करेंगे और इसके अंदर लाइन से भी हम ड्रो करेंगे same manner में हमें left side भी ड्रो करना जासे हमने right side किया है काफी लोगों को इस डियाग्राम को ड्रॉ करने में इशू होता है तो मैंने इसका बहुत ही सिंपल प्रेक निकाला है आप इससे बहुत ही सिंपली अगर आपको exam में प्रोजेक्ट कहीं पर भी से ड्रॉ करना हो मैं लैट लीरेस करूंगा तग आपको शो होता रहा है कि कैसा दिखरा यह स्ट्रॉक्चर देखे मैं लैट लीरेस किया यहाँ पर और नीचे कर्व भी ड्रॉ कर लिया है तो आप हम लोग राइट साथ से एक फोल्ड रखेंगे फिर उसके बाद हम लोग को स्पाइल लाइक इस्ट्रॉक्चर ड्रॉ करने हैं देखे कुछ इस तरह करते हुए हम फोल्ड कर लेंगे से और लैप साथ भी सेम करना है मैंने और भी कहीं से इंपोर्टेंट डाइगराम बनाए हुए है उन वीडियो का लेंक आपको रहट साथ हुपाया बड़ पर मिल जाएगा आप वह प्रसरे चेक कर सकते हैं आप हम नीचे का रिजन ट्रॉ करने स्टार्ट कर रहे हैं कि यहां पर हमें कुछ तरह की लैंस भी ड्रॉ करनी है सेम यहां पर भी करेंगे दूसरे साइड पर आप नाव कैस आपको यहां से कनेक्ट करना है एक इंट्रेस्ट टाइन को यहां इनल रिजन तक तो हम यहां से एरेस करते हुए ड्रॉ करना स्टार्ट कर रहा है आप सिंप्ली मुझे फॉलो कर देजाए अगर आपको किस यह डाग्राम में इशू हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं मैं आपके मैंग्जमें कमेंट्स कर अपला देता हूं यहां पर हम थोड़ा सा थेन कर देंगा और वापस से ब्रोड कर देंगे और यह नीचे रेक्टम से जाइन कर देंगे फॉल्ड करते हुए ना हो गज़ यहां पर्विया में अगर आपको वीडियो पसंद आओ तो वीडियो को लाइक करना मत भूले को चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजेगा अब हमने यहां पर ट्यूब लिया के स्ट्रक्चर ट्रॉ किया है इसमें हमें डॉटेड लाइन ड्रॉ करनी है कोछ तरह की मैं वीडियो को थोड़ा सा फास्ट कर देता हूं कोछ इस तरह से हम लोग ने इस डियागराम को ड्रॉ काई कर लिए कंप्लीट अब मैं इसे 3-4 सेंड के लिए प्ले कर देता हूं ताग अगर आपको आइन कंप्लीट रहेगा तो आप कर दीजिए देन गाइस हम लोग फर्दर लेविलें करेंगी देन आफ्टर गाइस हमा कर दो आपको कर दो NICK झाल झाल